नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव के तीनों चरणों के मतदान अब खत्म हो चुके हैं और अब इंतजार तो बस ये है कि आने वाले जो चुनाव के नतीजे हैं जो घोषित होंगे, अब उसमें यही पता चलने वाला है कि कौन बनने वाला है बिहार का मुख्यमंत्री, किसके सर पे जाएगा बिहार का ताज। लेकिन इससे पहले मतदान के बाद अब मतगणना जारी है और इस वक्त हम खड़े हैं बिहार की राजधानी पटना के एएन कॉलेज के पास, जहां पर पटना जिले के 14 विधानसभा क्षेत्रों की मतगणना यहां अंदर अभी हो रही है और यहां पे जारी है। फिलहाल कुछ वक्त अभी और लगने वाले हैं और पहले रुझान में अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो बात यही बताई गई है और जो हमारे तक रिपोर्ट आए हैं उसमें रुझान में जो पहला रुझान है उसमें महागठबंधन जो है वो ज़बरदस्त टक्कर देता आ रहा है एनडीए को और एनडीए भी ज़बरदस्त टक्कर दे रही है महागठबंधन को। लेकिन किसकी सरकार बनने वाली है इसके लिए भी कुछ वक्त आपको इंतज़ार और करना पड़ेगा। खैर, मैं आपको पहले बता दूं कि यहाँ से जो हॉट सीट है, अगर मैं पटना ज़िला की बात करूं तो बांकीपुर विधानसभा क्षेत्र से इस बार कांग्रेस की तरफ से शत्रुघ्न सिन्हा के बेटे लव सिन्हा खड़े हुए हैं। साथ ही साथ प्लूरल्स प्लूरल्स पार्टी की पुष्पम प्रिया भी खड़ी हुई हैं। अब ज़बरदस्त टक्कर चल रहा है। दीघा विधानसभा से अगर मैं बात करूं तो भाकपा माले की शशि यादव खड़ी हैं। सबकी सारे उम्मीदवारों की धड़कनें भी तेज़ हैं क्योंकि वक्त अब कुछ ही बचा है जहां पर अब नतीजे घोषित होने वाले हैं और जब नतीजे घोषित होंगे तो पता चलने वाला है कि बिहार की इस धरती पे कि कौन चमकेगा, किसका किसकी सरकार बनने वाली है, कौन बनने वाला मुख्यमंत्री। क्योंकि ये पहली बार ऐसा है कि आरजेडी की अगर मैं बात करूं तो आरजे आरजेडी के नेता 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 प्रतिपक्ष जो tejashwi yadav हैं, उन्होंने पहली बार ऐसा है कि लालू यादव की गैरहाजिरी में उन्होंने इस बार के चुनाव में अपना पूरा जोर आजमाइश लगाई है और nitish kumar को ज़बरदस्त टक्कर दिया है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो उन्होंने तीनों विधानसभा, जो विधानसभा के तीनों चरण के मतदान हुए उससे पहले उन्होंने लगातार बिहार के कोने कोने में घूमकर हर एक राजनीतिक दल के नेताओं नेताओं ने जाकर बिहार में घूमकर जनसभाओं को संबोधित किया है। बिहार की जनता को लोक लुभावन बातें भी बताई हैं, साथ ही साथ उनकी जनता को अपने तरफ खींचने की बात भी कही है। सरकार अब किसकी बनने वाली है इसके लिए थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, थोड़ा इंतजार और फिर पता चलेगा, क्योंकि आज 10 नवंबर है और बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे आज घोषित होने वाले हैं। क्योंकि ये चुनाव खुद में अहमियत इसलिए भी रखता है क्योंकि ये कोरोना काल में हो रहा है। लोकतंत्र का ये महापर्व कोरोना काल में किया जा रहा है और 10 नवंबर जो कि आज है, मतगणना जारी है और अंदर में पटना विधानसभा के 14 विधानसभा क्षेत्र का मतगणना भी अंदर में हो रहा है। और शाम को आपको कुछ देर में अगर मैं बताऊं तो शाम को, शाम से और शाम से पहले पहले भी हो सकता है आपको रिजल्ट सामने घोषित हो जाए, लेकिन जबरदस्त टक्कर अभी हर एक राजनीतिक दल में चल रही है। तो अब वेट कीजिए, थोड़ा सा इंतजार और, और पता चलने वाला है कि आज मुख्यमंत्री कौन बनेगा, सरकार किसकी बनने वाली है। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए Nation News. धन्यवाद।